So hello students, welcome back to my YouTube channel SV study classes 9335 पर बच्चों। तो बच्चों आज के इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग डील करने वाले हैं class 12th Physics का एक very most important concept, very most important topic जो है कक्षा बारह भौतिक विज्ञान का, class 12th Physics का, जिसके अंतर्गत हम लोग बात करेंगे 10 very most important objective यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न। ऐसे प्रश्न हैं जो आप देख सकते हैं very most IMP question है, जिनके बारे में आप देख सकते हैं हर साल लगभग आते ही आते हैं। सिर्फ कोरोना काल को अगर हम छोड़ दें लगभग हर साल आते हैं। अगर आपको भी 12th का board exam देना है, board exam 2024, तो आपको ये वीडियो पूरा जरूर देख लेना है, क्योंकि board exam 2024 की दृष्टि से ये क्वेश्चन जो है 10 question very most important question है। जो आपके 5 क्वेश्चन आते हैं Physics के अंदर, उसमें से यही 10 में से 5 फंस सकते हैं। तो आपको क्या करना है, शुरू से लेकर अंत तक सारे क्वेश्चंस को कवर कर लेना है। Very most important question, मैं फिर कहता हूं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा के देख लेना। अगर क्वेश्चन ना मिले तो आप कमेंट कर देना, आपको 100% इन सारे क्वेश्चन से आपको board exam के अंदर क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो आपको वीडियो बिल्कुल शानदार तरीके से बिल्कुल शुरू से लेकर अंत तक देख लेना है, क्योंकि बच्चों कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हर साल आते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जिनके हर साल आने के चांसेस होते ही होते हैं। तो वो ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके board exam में आएंगे ही आएंगे। तो आइए हम देख लेते हैं वो कौन से क्वेश्चन हैं जो हमें पढ़ने हैं। जैसे कि बच्चों हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान कितना होता है। जैसे एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान कितना होता है, दो गुणे दस के घात माइनस अठारह जूल होता है, या दो गुणे दस के घात माइनस उन्नीस जूल होता है, या one point six into ten की पावर माइनस उन्नीस जूल होता है, या नॉन, यानी कि इनमें से कोई ऐसा मान नहीं जो एक वोल्ट मीटर का एक, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान होता हो। तो बच्चों आपने पढ़ा होगा और ये मान आपको यूज लगेगा, क्या हो कि इससे कई सारे न्यूमेरिकल भी लगेंगे, वहां पर इसका मान भी आएगा। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का बच्चों जो मान होता है वो हमारा होता है one point six into ten की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, विद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है। जो हमारा विद्युत फ्लक्स होता है उसका क्या मात्रक होता है, वेबर मात्रक होता है, वोल्ट मीटर होता है, या वोल्ट इंटू मीटर होता है, या न्यूटन प्रति कूलाम होता है। एनसी का मतलब होता है बच्चों N for newton, C for coulomb, यानी कि न्यूटन प्रति कूलाम। तो आपका जो विद्युत फ्लक्स होता है उसका क्या मात्रक होता है, तो बच्चों जो विद्युत फ्लक्स होता है उसका मात्रक होता है वोल्ट इंटू मीटर, ना कि वोल्ट मीटर। और बच्चे क्या करते हैं, वोल्ट मीटर लगा के आते हैं, और ये बिल्कुल गलत है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है विद्युत विभव का मात्रक बताइए, क्योंकि विद्युत फ्लक्स और वैद्युत विभव में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं।
तो बच्चों जो हमारा वैद्युत विभव होता है इसका क्या मात्रक होता है? क्या जूल प्रति कूलाम होगा या जूल कूलाम हो जाएगा या जूल प्रति कूल, कूलाम प्रति जूल हो जाएगा या न्यूटन प्रति कूलाम हो जाएगा? तो हमारा जो वैद्युत विभव होता है बच्चों उसका मान होता है जूल प्रति कूलाम। क्या बच्चों होता है? जूल प्रति कूलाम। नेक्स्ट देखिए question नंबर चार है। देखिए question नंबर चार कह रहा है विद्युत धारा घनत्व जे तथा अपवाह वेग बीडी में संबंध, यानी कि विद्युत धारा घनत्व जे और अपवाह वेग बीडी में क्या संबंध है? J is equal to N E V D होता है या J is equal to N E divided by B D होता है या J is equal to B D E divided by N होता है या J is equal to N V D divided by E होता है। तो विद्युत धारा घनत्व जे और अपवाह वेग बी डी में जो संबंध होता है बच्चों वो होता है J is equal to N E V D. और इस पे आपको न्यूमेरिकल भी फंसेंगे क्योंकि इस सूत्र पे न्यूमेरिकल लगाने को भी आते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि चुंबक के चुंबकत्व का क्या कारण है, यानी कि जो चुंबक होती है, जो आप चुंबक देखते हैं उसमें लोहा चिपक जाता है, तो वो चुंबकत्व का जो कारण है वो क्या है, किसके कारण होता है? इलेक्ट्रॉनों की घूर्णी घूर्णी गति होती है या पृथ्वी का कारण होता है या फिर पृथ्वी में भारी चुंबकीय जो दाब होता है उसके कारण होता है या कास्मिक किरणें जो होती हैं उनके कारण होता है। तो बच्चों जो चुंबक होती है उसमें जो चुंबकत्व होता है वो क्या होता है, हमारे जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो घूर्णीय गति करते रहते हैं, इसी के कारण उसमें चुंबकत्व जो होता है, चुंबक में चुंबकत्व जो होता है इलेक्ट्रॉनों की घूर्णीय गति के कारण होता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए सिक्स नंबर न्यूमेरिकल। देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः जो है कि क्षण में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान कितना होता है। जो क्षण होती है उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल का कितना मान होता है। तो बच्चों जो हमारी क्षण होती है उसमें प्रेरित विद्युत जो विद्युत वाहक बल होता है उसका मान कितना होता है, उसका मान होता है बी आई वी होता है। ठीक है बच्चों, इतना मान होता है। नेक्स्ट देखिए, जो किसी ट्रांसफार्मर में क्या संभव नहीं है, यानी कि ट्रांसफार्मर में क्या संभव नहीं है। बच्चों क्या भ्रमर धारा है, तो भ्रमर धाराएं ट्रांसफार्मर में उत्पन्न होती हैं। क्या दिष्ट धारा संभव नहीं है, या प्रत्यावर्ती धारा संभव नहीं, या प्रेरित धारा संभव नहीं। तो जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है, जब आपने उसका सिद्धांत पढ़ेंगे, जब उसके बारे में आप स्टडी करेंगे, तो वहाँ पर आप पाएंगे उसमें कहीं भी दिष्ट धारा जो होती है वो संभव नहीं होती है। डीसी कहीं पर भी संभव नहीं होती है, क्योंकि डीसी से ट्रांसफार्मर नहीं चलने वाला है। सबसे अधिक आवृत्ति की तरंग दैर्ध्य, यानी कि सबसे ज़्यादा आवृत्ति जो होती है वो किस तरंग दैर्ध्य की होती है? क्या गामा पराबैंगनी किरणें की होती है, या गामा किरणों की होती है, या अवरक्त किरणों की होती है, या रेडियो किरणों की होती है? तो सबसे अधिक अगर आवृत्ति की बच्चों हम बात करें, सबसे अधिक आवृत्ति किस तरंग की होती है, तो आपने जो गामा किरणें पढ़ी थी उनकी तरंग जो कि तरंग दैर्ध्य थी उस, यानी कि जो सबसे गामा किरणें थी उनकी आवृत्ति जो थी वो सबसे ज़्यादा थी, उनकी तरंग दैर्ध्य की आवृत्ति जो थी वो सबसे ज़्यादा थी। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन से विकिरण की तरंग यानी कि तरंग प्रकृति जो होती है वो सबसे कम यानी कि न्यूनतम होती है? यानी कि ऐसी कौन सी किरणें होती हैं, कौन सी विकिरणें होती हैं जिनकी तरंग दैर्ध्य जो होती है न्यूनतम यानी कि सबसे कम होती है? क्या एक्स किरणें होती हैं या हमारी गामा किरणें होती हैं या फिर बीटा किरणें होती हैं या निगेटिव किरणें ओ किरणें होती हैं? तो बच्चों सबसे अगर न्यूनतम तरंग दैर्ध्य की बात की जाए तो सबसे अगर न्यूनतम तरंग दैर्ध्य जो होती है वो बच्चों हमारी गामा किरणों की होती है, और लेकिन इनकी जो आवृत्ति होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। सबसे ज़्यादा आवृत्ति की तरंग दैर्ध्य है, लेकिन इनकी तरंग दैर्ध्य जो होती है वो बच्चों सबसे न्यूनतम होती है। देखिए बच्चों यहाँ पर आपको कंफ्यूज हो रहा होगा कि सर ये क्या है, कहीं पर सबसे अधिक बात हो रही, कहीं पर सबसे न्यूनतम कम हो रही, लेकिन आप दोनों जगह गामा किरणें ही दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? आपको एग्जामिनर भी देता है बेवकूफ़ बनाने के लिए बच्चों, क्योंकि वो आपको कंफ्यूज करता है। देखिए इस क्वेश्चन को अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो आंसर निकलेगा। सबसे अधिक आवृत्ति की तरंग दैर्ध्य, यानी कि सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य नहीं आवृत्ति है, सबसे अधिक आवृत्ति की तरंग दैर्ध्य, यानी कि तरंग दैर्ध्य तो, तो सारी हैं, लेकिन सबसे अधिक आवृत्ति जो है वो हमारी गामा किरणों की है, लेकिन तरंग दैर्ध्य जो है वो सबसे न्यूनतम जो है वो गामा किरणों की है। ठीक है बच्चों, इस बात पर आप ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य की आंख के नेत्र लेंस का अपवर्तनांक कितना होता है? यानी कि जो मनुष्य की आंख होती है उसका नेत्र होता है, उसका अपवर्तनांक कितना होता है? एक होता है या वन पॉइंट टू जीरो होता है या वन पॉइंट फोर फोर होता है या शून्य होता है, यानी कि इसका अपवर्तनांक कितना होता है। इस क्वेश्चन का आपको जवाब देना है कमेंट बॉक्स के अंदर। अपनी फरमाइश जो है वो आपको कमेंट बॉक्स के अंदर सुनानी है, यानी कि अपना जो भी आपका आंसर होगा इन सभी विकल्पों में से आपको बताना है कमेंट सेक्शन के अंदर, ताकि मैं पता कर सकूं आप लोगों की स्टडी कैसी चल रही है, और आपको इसका आंसर जरूर बताना है, हंड्रेड परसेंट बताना है। ठीक है बच्चों, आप कहीं से भी सर्च करके कैसे भी हमें इसका आंसर बताएंगे कमेंट बॉक्स के अंदर। I hope ये आपको टेन क्वेश्चन अवश्य समझ में आएंगे और आपको कोई कंफ्यूज नहीं हो रहा होगा, और आपको अच्छे से स्टडी करते रहना है, पढ़ाई करते रहना है। ठीक है, तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।